वरणिवे सरमनिय दर्ष्यनं मंदहा सरुचिरान नाम्भुजं पूजितं सुरनरोत्त मेरमुदा धर्मनंद नमहं विचेंत ये ओमवतारिने स्री स्वामिनारायनाय नमो नमहं श्री सहजानन्दाय नीलकंठायच नमो नमहं श्री गुरुचरण कमलेभ्यो नमो नमहं बोलो स्री स्वामिनारायन भगवानने स्री हरे कृष्यन महराजने श्री घनस्याम महराजने श्री कथा सांभडनारा बधाज भगतोंने खूब हेत्ती जै स्री स्वामिनारायन वाला भगतों स्री हरी चरित्रामृत सागर्त पूर्चोथु तरंग चुम्मोतेर्मू सद्गुरु अधारनन्द स्वामि आ ग्रंथमा भगवान श्री हरीना स्री मुखे प्रगट थेली अध्भूत वातों नोधिरया छे महराज एम कहे छे अमारी वातों दिव्य छे पणा दिव्य वातों जेनू माईक अंतह करन छे यह मा टक से नई, एने समजा से नई, एने मना से नई यह अमारी वातने अनूसरी नहीं सके सिहननों दूध शोड वल्ला शुवर्णना पात्र माज टके यह उत्तम वातने समझवा माटे आपना जीवन ने पन उत्तम बनावू जरूरी छे आपनों माईक अंतह करण, मलीन अंतह करण, वासनाथी दुसीत अंतह करण एक केविरीते परमात्माने पामी सके एतला माटे बद्धी साधनाओ छे धर्म पालवानों सामाटे अंतह करणने पवित्र करवा माटे भगवाननी भक्ती करवानी माला पुजा पाठ वगेरे सामाटे अंतह करणने निर्मल करवा माटे साफ करवा माटे अपनी बद्धी साधनाओ अंतह करणने स्वच्छ ने साफ करवा माटे नीज छे आत्यांति कल्यान तो भगवानना आसराथी थाई छे नाविमाची एक वार नाद निकले ये महराज हुँ तमारो छुँ तो सास्त्र प्रमाणे भगवानेने पसंद करी ले इचे स्विकारी ले इचे बिजा साधन्तो रदैने साफ करवा माटे अदभूत महराजनिया वाद छे महराज इम कहे छे और नहीं मतलब हमारे ब्रह्म रूप करना निरधारे हरिसम कोईन माने सारा यही ब्रह्म रूप अद्रा धनिरधारा और नहीं मतलब हमारे ब्रह्म रूप करना निरधारे अमारे कोई मतलब विजो छेज नहीं बद्धू कारिय करिये छिए सत्संड्योंने संतोंने भक्तोंने अमारे ब्रह्म रूप करवानों निरधार छे ब्रह्म रूप एकले माया थकी पर माया थकी परेखले माया ना आवरणों जिने नड़ी सके नहीं ए कई आवरणों महराजे वधार्यम वधारे वात करी मान अपमान सुख दूख सानुकुलता प्रतिकुलता माया ना आ बदा भावो जिने नड़ी न सके एवा अमारे बनावा छे ब्रमरूप करवा छे एज अमारों निर्धार छे बीजा कोई गुण रहे के लेश मात्रपन न रहे तेमा आमने कलेश न थी जेनी द्रश्टी आत्माने आकारे थई होई तेने बीजो कोई कलेश आउतो न थी महरादनी वातों थोड़ी वाची लेए आ समझन नी वात छे समझन एटली उची भुमिका छे जो समझाई जाई ने तो एकस शेकन मा बेडो पार थई जे आसित बगत केवी रीते एक द्रश्टांत आपू रामानुजा चारिय जी ये पन द्रश्टांत आईपू छे सद्गुरु गोपलांद स्वामी ये पन आद्रश्टांत ने स्विकायरू छे पड़ एद्रश्टांत जुदी रीते तमें समझी सको एकले बीजिव जुजुन द्रश्टां नव आपू छू करणने पोतानी मातानी खबर नोती जै आचारिय रामानुजा चारिय जी द्रश्टांत आई पूते पोताने सुत पूत्र मान तो हतो तमें बदा जानो छो मनमा संदेह तो मारी मा कोण छे एक दिवस सवारे गंगा मा श्नान करी सुर्यों दिकरो एक करण दान आपवा जाय औने सामे कोने जोई आणे मा कुंताने जोई कट आणा रदैना सब्दो साम्भतानी साथे एकस स्यकण्ड मा एकनद मा आकी जिन्दीगीनो जे वसवसो हतो करण ने सुर्यों पूत्र कहवानों पण साथे साथे सूतनों दिक्रों थयो, मने लांचन छे, मने कलंक लाग्यू, पण एक सेकन मैना मन्ना बद्धा परस्णों इनु निराकरन थयू, इनु दुख जतू रयू, मो तो क्षत्रिय पूत्र छू, मा कुंतानों दिक्रों छू, पांडवोनों मोटों भाई छू, के गरेना लेवावे, उच्छीना गरेना, एने लिधा, लगन सारविते पूरा थया, एनेम के काले आत्वा जाओ, पटारा उपर एक घडामा भरिन मुक्या छे घरेना, घरो आखो चुराई गयो, आ गरीब मानस, औने आविरिते सोनना गरेना चुराई जाई, पन साहुकार ह इमानदार हतो, ओनेश्ट हतो, एतलू दूख थयू, एतलू दूख थयू, एक स्रिमन्त मानसे मारा उपर आतलो मोटो विश्वास मुकी ने, मारी दिकरी ने पोता ने दिकरी समझी ने, सोनना गरेना आएपा, और येना गरेना मारा हाथे चुराई जाई, मुशू वापीस, केम मोटू देखाडीस, जमीन वेची, जेके नानी मोटी मिलकत बदी वेची नाखी, पेला घरेना जेवा, घरेना बनावा, ट्राई कर्या, सोनना अपन बने, आतो गरीब हतो, तदन गरीब, बेचार घरेना बन्या, मैना वो सुधियनू सर्य आखु लेवाई ग पड़ी गयो, जाने मृत्यूना दर्वाजा सुधी पहुची गयो, औने घरेना आथमा लई, नीचु मोडू करी, 200 पचीपेला साहुकार पासे आवे, साहुकारे तो एक वार उगराणी पन नथी करी, आने ये वातनो आनंद छे, क्या केकलो सज्जन छे, औने पोताथी ज जिन्दगी मा जेकई मारी ताकात असे प्रमाने विजु देऊ पण चुकतिय करीश, पेला साहुकार नेम थयू, क्या केटलो इमानदार मानस छे, इने उभो कर्यो, सांत कर्यो, अरे भाई, आतलू बधू रडे छे, तने आतलू बधू दूख छे, साचु कव, हाँ, तु मानिस, आग घरेना मारा नथी तारा छे तुलेई जा, मने खबर हती, कि सोना ने साचवू, ए सामान्य मानसोनू काम नथी, एतले मारा घरे, सोना ना घरेना में जिवा राखिया छेने, एवा हुँ, इमिटेशन, खोटा घरेना पन राखतो, कोईने खबर न पड़े एतला में तो तो ने खोटा घरेना आए पाहता, चुराए गया, चिन्ता न कर, एक महीना थी जिने दूख हतू, उंग नोती आउती, खाई नोतो सकतो, अखो दिवस रडे, दुखी थाई, ये मानस नो दूख कितली वार मा दूर थे गयू, बोलो कितली वार मा, पन जो आवात न समझानी होत्तो, अजिवागत तो अखी जिन्द iki भार मा जीवत ने, अखी जिन्दि दुख मा जीवत क्या ने , तमेने मया संसार ने सत्यमाइनो चे, आ संसार ना बदा विहवारों ने सत्यमाइना चे, खोटू छे ने सत्य मायनू छे एकले आपने सुन पेला गरिबनी जेम रडिये छीए ज्यारे आपनने आ सास्त्रती समझा से सुन समझा से बोलो तो खरा एक गुजरातीना लेखा के बहु सरस वात लखी छे कवी सुन्दर्मनी कवीता आँचे चारा लावी साख्यी सांबलवा जे देखातू नई एकले नई एवात नती सै मारा भै आपनने भगवान देखाता नथी परमशत्य देखातू नथी देखातु नथी, एकले नथी, एवात सत्य नथी, ओ मारा भै एकली सरस्याने आग कवीता लखी छे, द्रिष्टान तो साथे एमानू एक नानू द्रिष्टान, कवीता आखी नथी मारी पासे अत्यारे केटली सरस आबदी वातो, समझन जीवन मा, आजे थोड़ी वाता पड़े वधारे सांबल वी छे हज़्यारो लाखो करोडो प्रकार्नी समझन छे, परन्तु सत्संग मा, अमुक प्रकार्नी समझन जरूरी छे जीवनमा आगला हुवा माते अमुप्रकार्नी सम्जण जरूरीच छे आ बद्धा सास्त्रों आपने सम्जण आपे छे पनजी मारी वाद संबल जो महराज एम करे छे मारी वाद अमाईक छे दीव्य छे ये माईक अंतहकर्ण वाला नई सम्जी सके थोड़ों आमाथी वाद्ता जसु आपड़े पना भूमीका बांदू छु बद्ध्वमा महराज केवा नाची एकले जेनू अंतहकर्ण माईक छे इने अमाईक वाद आपो तो पन गैकालनी वाद भगवान बुद्धनी पेला भिक्साने आपनारा मानसे कहिऊ के भगवान त मारी कल्यान करनारी वादो पन तारू अंतहकर्ण जो साफ नहीं होई तो कल्यान करनारी नहीं उल्टानू बगाडनारी थसे बिभेत्य अलपस्रताद वेदह मामयं प्रतरिश्यती सास्त्रनी वादो पन तोज कल्यान करे आपड़ा अंतहकर्ण मा निर्मलता होई तो एतले वचनामृत मा महराज बोलया सत्सास्त्रनु स्रवाण सत्पूरुस्थकीज करवू लोयानु अग्यारमू वचनामृत महराज एम बोलया महराज कहे सत्सास्त्र माठी पौन असत्पूरुस्तो अवली समझनज ग्रहन करे छे यह आपने बधा कौन इतले धर्मनी जरूर छे, इतले भक्ती नी जरूर छे, इतले ग्राननी जरूर छे, इतले वहीराज्यनी पेला नंबर मा धर्मनी पायो छे सुचे यह पायो छे फाउंडेशन छे फाउंडेशन न थी तो मकानी उभुज के विरी ते थाई पची भक्ति भजन पुजा पाठ प्रेम संतोमाहेत महिमा आ बधु यह आवे त्यार पची समझन अन्य त्यार पची वैराज्य वैराज्य नी भुमिका मानेटले बधु पू मकान बनावे बे बालक बनावे तारू सारू मारू सारू एम करता करता लड़े एप छोकर उभो थाई औने बिजा बालक ना घर ने लात मारी तोड़ी नाखे पेलो बालक एकलु बदु रड़े यहना माता पिता यह बालक थी नजीक आवे यह हसे बालक ने रड़तू जो पुत्र ने वा चोकस छे पड़ माता पिता एतली हसे छे माता पिता सम्जण वाला छे के बला मानस रेतिनु घर रयू तोईसू औने तुट्यो तोईसू रेतिनु घर कदाच बच्यू हो तो इमा रेवा मलत इमा ची लाक बे लाक दोलर वेचे तो मले मले मानस रेतिनु घर ये रयू तोईसू औने गयू तोईसू आज सम्जण पिता ने छे पुत्र ने अथी यह आब दी संसर नी माया छेने माती थी धेर मिट्टी का हर आदमी है बाद मरने के होना यही है या जमीनों पेतर बत बनेगे या चिताओ में जलना पड़ेगा धेर मिट्टी का हर आदमी है बाद मरने के होना यही है अब बद्द माती माँची थैयू छेने एक दिवस पाच्उ माँची माँच भड़ी जवानू आठ्लूस सत्य छे अनाधि निदन 5 ब्रह्म साष्त्र कहे छे पेला पन मातिनु रूप अतु भविश्य मा पन माति नूज रूप थवानू छे सास्वत आतमा छे सास्वत परमात्मा छे सास्वत जीवे करला कर्मों छे एछे एनी साचे वडगवाना छे अरे तमें मनें टुकमा समझावो जेतला रडे छे इबधा कोना जेवा छे का पेला गरीब मानस जेवा अने का पेला बालक छेवा समझे छोन तमें अंगरीज ना कवी बहुस रसवात लखी में एक ब्यवात वाची we have killed the poetry of life आपनेज आपना जीवनना संदर याने खलास करी नाख्यो मानस पोतेज पोताना जीवनना दुखने उभू करे छे we have killed the poetry of life बहुस समझवा जीवे एक एक वात वे ध्यान थी आपड़े सांगलिये महराजेम कहे छे बिजागून रहे के लेस मात्र न रहे तेमा आमने कलेस न थी जेनी द्रश्टी आत्माने आकार थई होई तेने बिजो कोई कलेस आउतो न थी आमाईक द्रश्टी तो तुकी छे अनंत आवरन नडे छे अमाईक द्रश्टी अपार छे प्रकास युक्त छे सकती साली छे अने अमाईक द्रश्टी जे साची छे पन माईक द्रश्टी तो खोती छे असत्य थी सत्य ने पकडवू ते तो तपावेला लोधाना गोडा ने सान ची थी पकडवा जेवू असक्य छे महराज चाल्या जता ता एक मानस आत्मात राजवारा खी आत्मात राजवारा खी एमा पत्थरा गारो काकरा अब दुमुके दुमु पाड़े ए शेठ आओ ए भाए आओ हेरा लो ंच जवेरात लो महराज या दरश्य जोई उभारव गया थोडी वार बद आढ़े भगतों खड़खडा तरसे महराज निके आओ आओ महराज आओ हेरा लो जवेरात लो सोनो लो चानदीलो पत्थरा मुके बे किलो एक किलो अगे इरभे एकले महराज खूब हंश महराज लिया हस्ताः अस्ता महाराज बोल या कॉण चे बय त्यारे घरी भकतोई परीचय यहाँ पू महाराज ऑमारा गामना एक धनाध्य श्रिमनत सेठ हता पंडगली खसी गई ए क्यिक परें नाम कबाद सेठ हता पन डगली खसी गई, हवे बधाने कबू गांडों कहे छे आ वेचवानू काम पेलाई कहरू तो मत्यार कहरू अटले वेचवानू चालू रहीू पन पेला जुदू वेचता गण हवे महरत खडखडात हस्ता अस्ता येम बोलिया वाला भक्तो तमारा गामना सेट जेम गांडा छेने कबा सेट ही कबा गांडा येम आखी दुनिया आमारा माते आख कबा गांडा जेवी छे रेतिनु मकान रयू तोईशू औने ना रयू तोपन सु देखातू नथी एकले नई ये वात नथी सै मारा भै देखातू नथी एकले नई रेतिनु मकान रयू तोईशू औने ना रयू तोईशू आपडू सनमान थयू तोईशू औने ना थयू तोईशू मान मलू तोईसु औने ना मलू तोईसु मान अने अपमान, हर्स अने सोख, सुख अने दुख, सानोकुलता अने प्रतिकुलता, अध्वंवो मा आखी दुन्या दुखी थे तेवी अध्भूत महराद नेकेक वाद जो मायक बुद्धी थी प्रगट स्रीहरी के संतो भग्तो नी महत्ता पकडावी एवी जरीते असक्य छे जे जे काम करवू, ते आत्मसत्ता रूप थैने करवू, ते ना थी कोई जातनू बंधन न थी थतु तेम आकास निर्बंध होई छे, तेम ते कर्म करना रोपन निर्बंध रहे छे आत्मसत्ता रूप थैया होई, तेवा हरी भग्ते पन क्यारे अधर्मनू आचरन करवू नहीं जो महराद नूँआ सिद्धान ताय वोजुयू आत्मसत्ता रूप एकले आत्ली उची भुमिकास थिती केलिवी होई, छता धर्मतो पाचो न करवू, दुनिया मा एक पाखंड बोव मोटू चालेच, हवे मारी महराद नी वाद, थोड़ी एया थी, संबंध एककत छे, पर एवरी कोईन हेस टू फेजिस, वचना मुर्त म श्रीजी महराद बोलिया, बे मार्ग चडवाना छे, और बे मार्ग पडवाना छे, तुकु लोजिक छे, जे निस्रनी थी उपर चड़ी सकाई, एद निस्रनी थी ध्यान न राखोतो, पड़ी पन जवाई, चडवा मा तो वार लागे, पडवा मा तो एककत पगत्यू હતણમાં સમય ન લાગે માહરાજ વચના મૃતમાં કહે બે મારગ છે ચળડવાના અને પડવાના કેયા રસિક મારગ અન मुट्टा भाग नो प्रेम कयो छे लग भग प्रेम निर्मल प्रेम में कयो ने प्रेम जेकली पवित्र आद दुनिया नी बिजी कोई वस्तु न थी प्रेम जेकली महान आद दुनिया मा बिजी कोई वस्तुज न थी जे मानस ने आद दुनिया मा कोई पर्णो प्रेम न मले ये मानस जीविद न सके विग्नान औने धर्मसास्त्र बनने सम्मत छे जीववा मातेनू सवती मोटू बल प्रेम छे पड़ मानस नो प्रेम वासनावो थी, अपेक्सावो थी, स्वार्त थी, कपट थी, छवड थी ढगायेलो छे एतला माते प्रेम पतननु कारण, एतला माते प्रेम दुखनु कारण, मिराना आसूपन आनंदना हता कारण सूपतु, मिरानो प्रेम निर्मळ हतो, निर्दोस हतो, नर्सी मेतानु दुख पाण, सुखरू पतु, कारण केनो, गिर्धारिनो दामदरनो प्रेम निर्मळ हतो, निर्दोस हतो मुक्तानन्द स्वामी ब्रह्मानन्द स्वामी लोकोना मार खाता छता आपना सनमान करता ये संतोने मार पन अधीक लागतो दुनिया ना मानसो बले मारे पना आपने महराजने खातर मार खाये चीन समझनतो जुओ नाकान कापी नाकवा तयार थाई बावाजी मुक्तानन्द स्वामी ब्रह्मानन्द स्वामी पकड़े ब्रह्मानन्द स्वामी थोड़ा अकड़ाई जाई स्वामी आगना आपो तो आजे एक दिवस छूटापो खाली ब्रह्मानन्द स्वामी अकड़ाई जाई ने मुक्तान आज सम्जन आवा सम्मिमा रही सके हरीश बैं कोई नाक्कान कात्वा तयार थाई रापण यहम थाई खरू क्या तो महराजनी केटली मोटी कुरुपाक महराज माते नाक्कान कापा से आपड़ा लो इतिहास माँ मारे वाद बहु सरस लेन आवो छो आजे एकले आपणे थुडवा वाची लिए महराजनी आतो बहु दीविये वातों छे एवरी कोईन हेज टू फेजीस ग्नान मार्ग अने प्रेम मार्ग बन्ने मां प्रेम निर्मल निर्दो साचो होई तो चड़ावे सुखी करे बाकी दुखी करे ग्नान मार्ग पन जो समझन साची होई तो सुखी करे खोटी होई तो दुखी करे आट टुकुच गणी तमे द थे जिग्या एक कई खुटे छे खुटे छे ने खुटेच्छे- बागि सुधामँ जुपडामा पन सुखी रही सकता था अने रावन लनकामा पन सुखी रही सक्यो नाइ सुख्णू मोड समझन छे बद्धा सास्त्रों मा सम्मत छे भवतिक अने अध्यात्मिक बन्ने सास्त्रों थोड़ू समझिये जो केटली सरस्वात छे अवे महराज आत्मक निष्ठाने ब्रह्म स्थितिने पामी गयो होई बहु उची भुमीकाने पाइमो होई एनू नेगेटिव पास्तो सुचे पछे मा दंभावे पछे मा पाखंड आवे लोकोने छेत्रवानो धोंग आवे एतले महराज पाखंड उपर वात करे चे बदी सा मा भगवननों अपार भई राखे चे बुद्धिमान विप्रो पोताना धर्मनू पालन चुस्त पणे करता होई चे असारा मानस निवात करी परंतो केटलात्तो मिथ्याग्नान सिखिने अत्यंद पापमाई बुद्धी थाई जवा थी पोतेज कृष्ण औने हरी कहडावत होई औने लोकोंने भर्मावे छे हां लिडियो बताओ तमने हां बोलो रामने कृष्ण करता पोतानी जातने मोटा केना रा जेलमा बेठा चत्यारे कितले ना को भंडो निकलेची कितला को भंडो महराजनी एक एक वात सत्य थाईची येनी साधना खोटी नो होई अजी भा अने महराजे कयो हतु श्त्रीने समाजी न करावता बराबत महराजे नियमाय पाता चारपाँच पन लोकों पची भगवान मानवाला गया दाधी देख मेरी डाधीन समाजी थाई बेनवायवा समाजी करावी तमेज भगवान तमेज स्वामिनारेन अने सेख मियान थाई ग जो समाधी कराओ अखा गडपूर गामना मानसों भेगा करया वात महराज सुद्यावी महराज तो हस्तार याके बोईला नहीं हम आत्मू लटकू करू खाली मुक्तानम समिकी दुख महराज आसू करू महराज क्या में हेस्वर ये पाप्सों खेचिली दू स्विच ओफ गामना मानसों ने भेगा करया मारी सामे जुओ त्रातक करो मारी आकमा आक मिलाओ अमना आज वन टू देख मेरी डाडी पन थाय करियो दे समाधी थाय बहुँ अधिमान इवयोस्तू छेने मानस ने भगवन नी सामवोडियो बनावी दे पोताना जे मोटाम पुरूस होई जेनी कृपाती सदगून मला होई येनी सामवोडियो बनावी दे पोताना मातापिता जे जिवननु मूल छे ए मातापिता नी मरियादपन तोड़ावे छे कौन अहंकार अभिमान अगनान अन समझान महराजे एक वात करे जे कासी नो पंड़क नामे राजा हतो ते मिध्या वासुदेव कहवातो हतो मिध्या गरुडनी सवारी करतो संख चक्र गदाने पदमने राखतो भागवत जिमा वात आवे जे पो ते कृत्रीम चार आथ राखतो पच्छी स्री कृष्ण भगवाननी सन्मुख लडवा आवियो त्यनो बनावत्ती मिध्या वेस देखेने सुखदायक स्री कृष्ण गणू हस्या पंड़क नू मोत नजिक आवियो हतो ते थी स्री कृष्ण भगवाने कहिऊ वासुदे करके ना त्यारे स्री कृष्ण तेने कहिऊ तारू जे पराक्रम होई ते पहला मने बताओ हुँ तो पच्छी मारूप पराक्रम बतावी सज हुँ पराक्रम करू एतले तो फरिवाला नगरमा जही सकिस नहीं पोंडरी क्रोधित बनीने स्री कृष्ण नी उपर अनेक प्रकारना अस्त्रो सस्त्रो तेना प्रहार करवा लग्यो ते माथी एकपन लगारेक भाव्यू नहीं पच्छी स्री कृष्ण प्रभुये कहिऊ ए मिथ्या आडंबर करनार ए दंभी पाखंडी पंडरक हवे मारू बल जोईले एककजवार चक्र ने फेक्यू एनू माथू तोड़ी नक्यू भगवान साचाहता ते साचाज रहिया असत्य पंडरकनू कोई ठेकानू रहियू न पंडरक जेवा केकलाक पाखंडी विप्रो आ जगत्मा ज्यात्या फरे छे तेनी खबर राखिवी जोईये परंतु जे गाफल हरी भगत होई ते पाखंडी ने ओलखता नथी पंडरक जेवा केकलाक पाखंडी विप्रो आ जगत्मा ज्यात्या फरे छे तेनी खबर राखिवी जोईये परंतु जे गाफल हरी भगत होई ते पाखंडी ने ओलखता नथी कोण ओलखी नथी सकता गाफल होई ते लालचू होई ते एतले गुणायत्यानंद स्वामी कहे वातो मां सिह के वाग क्यारेवाडामां पूराता नथी गायो भेंसो बकरा गेटाई वाडामापूराईए छे येम સાચો મુમુક્સુ ક્યારે મથ પંથમાં ફસાતો નથી અને ફસાઈ છે તો ફસાવનારાનો પણ વાક છે અને જેવા કેટલાક પાકખંડી વિપરા જગતમાં જ્યાત્યાં ફરે છે તેની ખબર રાખવી જોઈએ અને ત્યારે તે બે વાતમાં નીપણ હોઈ છે તે તો તે પાખંડ્યાને પણ ઘસારો દે છે તેને પાછા પાળે છે જો ગુરુ જીએ દીવ બંદરના પ્રેમુ બાયની વાત કરી જે મહરાજના સમઈ માં પણ સ્રીજી મહરાજ બણી ને ઘણા લોકો જે પેલા હું સહજાં તરીક્યાઓ તેર એકલા હોત લક્ષમીજીને મુકીન હવે લઈ ને વોછુ આમારો પૂરણા ઉ હોઈ પણ હદ બારો કેવાઈ છેને કે લોભીન લાલચુમાન સોયન્તયારે ધુતારા ભુખેના મરે ઇમ બે આવો સાળી છે ગુરુજી કહે છે ને આપણને હરીક્રષ્ન માહરાજ મળ્યા સ્રિજી મહરાજ જે બાતમાં લઈને મૂરતી પદ્રાવી એ અને એ મહરાજ ને જેવા છિવા ઓળખાવે એવા સાચા એકાંતિક સત પૂરુસ મઈળા આનાથી મ નીષ્ચે નીપણ હોઈ છે તો તે પાખણ્ડ્યુને ઘસારો દેછેન તેનેત પાછા પાડી દેછે ઈ કોઈની માયા જાલ વાત કરી અની એક યુવાન હરી ભગત ઉપો થયો ગવરાંગ ભગતેનું નામ એને કયું સામી તમે એક વચના મરુતની સારુ બેહી જાઓ તો વાત પતી ગએ હવે આપણે સાસ્તરાર્ત ના સવમી પણ તમે ખોટી વાત કલો છો વચના સામ્રુતની આતારે લોકોને બરમાઓ છો સવમી ને ગાં છોડીન જતુરેવુ પડું બોલો પણ ક્યારે નિષચઈ મ પચી આપડા સંતો મિળાને પચી સતસંગ સંજાનં પચી ખબર પડી બહે સંતો આવે વાંદો ને પણ આપડા આતનું જોએ કે સામી તમે સંત છો તમે સીરો પૂરી માલ્પૂડા દુધપાક બધું બનાવો તમાર રીતે બનાવં વાંદો ને સમ્જાઈ ગેવાત એજ સામી જે ફરીવાર આવે અરી ભગતું ફ્રીજે ખાલી ઘરે ખાલી ફ્રીજે ખાલી ઘરે ખાલી ખાલી કેદો કે મઠ્યા પાપડી છેકને ખાએ ઘર્માં હારી ભગતે કેદુક સવામી હવે તમે બનાવન અમને જમાડો વાત કરી આત્લું ભગતું વર્તમ કેમ ચેન થયું ભગતે વાત કરી સમજાય ગયું સમે તમારાત્નો મે તેવુ પવિત્ર પવિત્ર તમને જમાડીએ ઇમાત તમે પાપમા પડોં અમે પાપમા પડીએ તેકે આ બરમગણતને પરોપં છે સોંક એ ખબર ઇમની સેવા માં હોએ એજ શેવા કરે એજ રસોઈ બનાવાવા જાઈ પાછાં ત્યાં સુધી લોભી ગુરુ લાલ્ચુ ચેલા દોનો નરકમે ઠેલં ઠેલા સુંથાઈ પરિષ્થીતી સુંથાઈ તમી વિચારો આમાં કોનુ કલ્યાન થાઈ દં બને પાખણ્ડ આતલા ખરાબ છે અને જાજુવા કલ્યુગમાં સૌથી વધારેમ વધારે પાખ પોંડીગ જેવા કેટલાગ પાખણ્ડીઓ જેં વિપ્રા જગતમાં જ્યાત્યાં ભરે છે તેની ખબર રાખવી જેલો માહરાજ કેએ છે જે લોકો દમ વિનાના તુછ હોઈ છે તેવો તો ક્યારે ભગવાને ભજી સક્તા નથી સત્સં માણસનો સોક કરાઈ નહી તેને દૂર રાખવો તેનો સહવાસ રાખવો નહી સ્રી હરીએ જેતલા સંતો હતો હતા આમે ગામ જેહરી ભક્ત રહતા હોઈ છે તેમની આગળ આવા પાખણડ્યો ની વાત સમજાવી ને કહવી વાત કહી આવાજે ગામ કહવાતા હોઈ આવાજે ગામ કહવાય છે તેમાં એવા કોઈ પાખણડ્યો રહતાજ હોઈ છે ખોટી દે તે ઉપરથી સતસંગના વર્તમાનું પાલન કરીને ભાળા લોકો પાસે થી ધન હરી લેને તોતાનું પેત ભરતા એવા અનેક પ્રકારના ગામોમાં પાખંડ્યનું તેવુ આચરણ હોઈ છે એતલે તેમનો વિશવાસ કરો નહી જેમ પરુપનું ગ્ણાન દુધના જેવુ છે પણ તે ગ્ણાનનો થોડો અંસપણ ખળ મનુસ્યને શિખવો નહી જોયુ કેવી સર વીચારો પવીત્ર થતા નથી ત્યાં સુદે માનસ ક્યારે સુખી નથી થતો આસી ધાનત છે પાત્રતા કેળવી અધીકારી બનવુ પેલ્લી વાત છે મારાજ એમ કહે છે આવી ગનાનની વાતો ખાળ માનસને નસીખવારતા કારણ બીજા લોકોને હરાણ કરશે સુંથે રીં છે ત્યારે હાજ છેને કેવાઈ છેને નથી દીથી ભૂખને કદી અને પાછો જેને ભૂખને જોયદ નથી બરાબદ એટલો બદો ખાવજ્રો છે અને ઉપવાસની વાતો કરે પરાઈ નારી દેખીને નયન જેના આમ તેમ ડોલે સધા મધ્ય ઉભોથઈને પાછો બ્રમચરીએ પર બોલે સમાજ ની એટલી કરૂણ દઈની પરિષ્થીતી છે એટલી દઈની પરિષ્થીતી પાખણ તો ખુલે આમ ચાલુ છે ખુલે હમણા કોય કેટલી સરસ આત્લી મોટી હોનારોત થાઈ છે એકપણ જ્યોતી સીએ આ નોટબંદી થે ઇંડી હેંડી જાપાનમાં સુનામી આયવો એકપણ જ્યોતી સે આગાહી કરી ધોળા દીંશે લોકોને ધુતવાનું કામ પઈસા લઈ વઈભોને વધારો જરૂરી છે આપણા અંતરમાં જેટલો અધ્યાતમનો ભાવ વધે બરાબર સમજણ વધે સતસંગ વધે ન નહી માને તેને દુખ થસે પહેલા જે ખળ કહવાતો હોઈ તે સત્સંગ માવી ને સાંબળ જો બીજા કરતા વર્તન અધીક સારુ રાકતો હોઈ આ બદ્ધી કળી છે તેર બોલતો નુતી પોતા નો વિશવાસ કરાવા માટે ખળ માનસ પોતા નું વર્તન સાઉથી સ્રઇષ્ટ રાખે છે વર્તની સેષ્ટતા જોઈને લોકો ઉપર તેનો ઘણો બાર રહે છે નીષ્કપટ હરીબગત અમેશા સહુની સાથે ચાધારણ રિતે વર્તન રાખે છે તે ક્યારેક અધીક ન્યુન વર્તન દેખાળે નહી જે કપટી છે તે અધિક વર્તન દેખાળે ને પર કેટલા કરીબતા અધિક વર્તન દેખાળી ને અમને પણ છેત્રે છે સ્રી જી મહારાજ ને છેતો છેવી કથાર મહારાજ ને ટોપી પેરાવી જે ઘણાવધા ઇતો જો મહારાજ હથા ભગવાન હેતો આપણ આપણને સીખવ અસત્ય હમેસા કડવુ હોય સત્ય હમેસા કડવુ હોય કડવાવા કડવી વસ્તુ સત્ય છે મે કયો તોરે પણ જ્યારે કામ પડે ત્યારે અમે તેને ઓલખી લઈએ છીએ ઇતી શ્રી સહજાનંદ સ્વામી શીષ્ય સિધાનંદ મુની વીર્ચિત સ્રી હરી ચરીતરા મૂરુત સાગરના વાલા ભગતો અત્યારના સત્સંગના સમઈમાં આ વાત અતી મહતવની જે ઉં ઘણીવાર સભામાવાં વાત કરું જો આ સત્સંગને ત્રણ કેટે ગરીમાં આપણે વેચી સકી આ સત્સંગ પ્રગટનો જે જે દીંશે તમને પ્રગટનો બગળિરેચે નું કારણ એ છે કોઈ કોઈ ને કઈ સક્તુ નથી કારણ કે કોઈ ને કોઈ નું સાંભળવુ નથી કારણ કે દુન્યનો દરેક માન્શ એવુ ઇચ્છે છે હું જે છું જેવો છું એવું મને જે સારો કે ઈજ મારો છે સતસંગ પ્રગટનો છે સતસંગ રોકવા ટોકવા નો છે પણા બે વાસ્તુ બોં દૂરની છે બોલવી સેલી છે અને આપણા નંદ સંતોઈ ત્રિજુજે ટાઇત્લ આપુછે સાસ્ત્રોમાં સતસંગ સમજણ નો છે ભગવાનો ભગ્ત જેમાં સમજણ હોય એજ બની સકે સમજણ વિનાનો જીવ ભગ્ત ન બની સકે સાધુ ન બની સકે બંદીરમાં આવાથી તિલક ચાનલો કરવાથી કે સમજણ આપણી વધી નથી જવાની આવતી કાલે આપણે એક દિવસ માટે મહારાદની જે વાત છે ને સાગરની એજ સમજવી છે સમજણ કરોરો પ્રકારની જે પણ એમાં સતસંગમાં અમુક સમજણ જરુરી જરુરી જે હોવી જોયે એ નથી તો તમે આગળ નંબર એક નંબર બે સતસંગમાને ભવ્તિક જગતમાં આગળ વધવાં માતે અમુક સમજણ જોયે જે એ નહોય તો તો ત પંદર સોપાન જેમ આપળે માનના પત્ચિસ પ્રકારો સંભ્ળા આતાને એમ પ્રામાણિક તાના પંદર સોપાન એટલુ સરસ આમાં લખ્યું છે એટલુ સરસ દુનિયા ભરના ચિંતકો દુનિયા ભરના લેખાકો બધધાજ આવાતમાં સમતછે તો આવતી કાલે આપણે પ્રામાણીક્તાના પંદર સોપાન અને સાથે સાથે માહરાજ ની વચના માહરાજે સમજણની એટલી સરસ વાતો કરી છે વચના મરત અંત્યનો અજ્યારમું સિતાજી ની સમજણ વચના મહરાજ ની આ વાતો આવતી કાલે આપણે સમજણ ને દરળ કરવા સાંબલી સું તમને ઘરમાં પરિવારમાં ડગલે ને પગલે કામ લાગેવી છે મને પણ કામ લાગેવી છે તો વાલા ભગતો આપણે આવતી કાલે આ સમજણને દર